हेलो एवरीवन, मैं हूं दीपक पंत। तो स्टूडेंट, जैसा आप सभी को यहां पर पता है कि हम आप लोगों के लिए एक सितंबर दो हज़ार बीस से सैनिक स्कूल एंट्रेंस एग्जाम दो हज़ार इक्कीस की तैयारी करवा रहे हैं। तो आज के इस लेक्चर में मैं पढ़ाने जा रहा हूं क्लास नाइन्थ के एग्जाम के लिए। जी हां, आज मैं आपको बताऊंगा Cell के बारे में, कोशिका के बारे में। ठीक है, cell is the fundamental unit of life. Cell क्या है? जीवन की सबसे फंडामेंटल यूनिट है। तो हम Cell के बारे में पढ़ेंगे, क्या यूकैरियोटिक सेल्स होती हैं, क्या प्रोकैरियोटिक सेल्स होती हैं, क्या प्लांट सेल होती हैं, क्या एनिमल सेल्स होती हैं। ये पूरा सिलेबस में आपके है। आज के इस वीडियो में हम थोड़ा सा इसको ब्रीफ में रखेंगे। उसके बाद अब मैं ले चलता हूं आपको अपनी कंप्यूटर स्क्रीन पर। तो स्टूडेंट, जैसा मैं आपको बता रहा था कि हम यहाँ पर जो पार्ट पढ़ेंगे, हम Cell वाला पार्ट पढ़ेंगे। This is the fundamental unit of life. यहाँ पर हम देख सकते हैं cell are the smallest single unit that can maintain life, जो किसको मेंटेन करती है, जो आपके लाइफ को मेंटेन करती है। अब जो Cell ये वर्ड है ना, ये अब जो Cell वर्ड है आपका, ये Cell वर्ड एक लैटिन वर्ड होता है। ठीक है, लैटिन वर्ड है सेलुला। क्या है? लैटिन वर्ड है सेलुला, जिसका क्या मतलब होता है, जिसका मीनिंग होता है कंपार्टमेंट। ओके, कंपार्टमेंट या जिसको हम बोल सकते हैं रूम। इसका क्या मतलब होता है? इसका मतलब होता है एक छोटा सा कमरा। ओके, Cell क्या है? Cell is a unit of structure of and biological activity made of organized mass of plastoplasm surrounded by a protective selectively permeable covering. इतना आपको याद करना है। इससे बढ़िया आप सिंपल सा यहाँ पे याद कीजिए कि cell are cell is the smallest single unit that can maintain life. ये किस लैटिन वर्ड से मिलके बना है? ये आपका एक सेलुला नाम का लैटिन वर्ड है, जिसका मतलब होता है कंपार्टमेंट। अब इसकी स्टडी वगैरह कहाँ पे की जाती है? तो साइंस की एक ब्रांच होती है साइटोलॉजी। साइंस की कौन सी ब्रांच होती है? साइंस की ब्रांच है आपका साइटोलॉजी, जहां पर हम Cell स्ट्रक्चर के बारे में, सेल फंक्शन के बारे में सारी स्टडी करते हैं। ऐसे ही एक और आपका आता है सेल बायोलॉजी। ऐसे ही आपके प्रश्न पूछे जाते हैं। सेल बायोलॉजी क्या है? सेल बायोलॉजी में हम सेल स्ट्रक्चर के बारे में, सेल फंक्शन के बारे में, सेल डेवलपमेंट के बारे में, बायोकेमिस्ट्री के बारे में, फिजियोलॉजी, इन सब के बारे में हम कहां पर पढ़ते हैं। ये साइंस की ब्रांच है सेल बायोलॉजी। ओके, इस तरीके से आपको सारी चीजें याद होंगी। अब हम पढ़ लेते हैं रॉबर्ट हुक के बारे में। अब इसकी डिस्कवरी तो किसी ने की होगी ना Cell की, तो उसकी डिस्कवरी किसने की थी? उसकी डिस्कवरी आपकी रॉबर्ट हुक ने की थी। कब की थी? सोलह सौ पैंसठ में। ये पॉइंट भी आप याद कर लीजिए। Robert Hooke for the first time observed honeycomb, मतलब हनीकॉम्ब आपने देखा है जो मधुमक्खी का छत्ता होता है, हनीकॉम्ब लाइक स्ट्रक्चर देखा था उनने। ठीक है, उनने क्या देखा था? हनीकॉम्ब लाइक स्ट्रक्चर। किसने देखा था? रॉबर्ट हुक ने। कब देखा था? सोलह सिक्सटी फाइव में। इसके बाद और भी आपकी थ्योरीज आई थी, वो थ्योरीज जैसे आपकी स्लाइडन और स्वान, ये थ्योरी थी, उन्होंने सेल थ्योरी दी थी, ठीक है। उनका नाम आप याद कर लीजिए, उनका नाम है स्लाइडन और दूसरे का नाम है स्वान। ये आपके जर्मन बॉटनिस्ट थे और ये आपका जर्मन जियोलॉजिस्ट थे, ठीक है। तो उन्होंने सारी चीजें यहाँ पर आपको बताई थी, उनके सेल थ्योरी के बारे में आपको बताया था। तो उस तरीके से हम सारी की सारी चीजें यहाँ पर समझ सकते हैं। तो इस तरीके से स्टूडेंट्स आपको यहाँ पर पढ़ना है, समझ में आया? यहाँ पर आप चीजें याद कर लीजिए। अब सेल से थोड़ा सा हम आगे बढ़ते हैं, इनके हम टाइप्स में चलते हैं। टाइप्स में चलने में हम पहले पाएंगे कि कुछ तो आपके यूनिसेलुलर होते हैं, कुछ आपके मल्टीसेलुलर होते हैं। यूनि मतलब वन, जिसमें एक सेल हो उसको यूनिसेलुलर बोलते हैं, जिसमें बहुत सारी सेल हो उनको मल्टीसेलुलर बोलते हैं। जिसमें एक सेल हो यूनिसेलुलर, जिसमें बहुत सारी सेल हो उसको मल्टीसेलुलर। जैसे अमीबा, पैरामीशियम, ये यूनिसेलुलर में आती हैं। आप हो गए डॉग, काउ, इंसेक्ट, ये सब किसमें आ गए? मल्टीसेलुलर में। अब यहाँ पर थोड़ा सा हम आगे और हल्का सा बढ़ लेते हैं, इसको डिटेल में जब आप हमारे पेड कोर्स में आएंगे तो वहां पर आपको जानने को मिलेगा। अब मैं हल्का सा यहाँ पर आपको स्ट्रक्चर के बारे में बता देता हूँ, ठीक है। तो जो आपका सेल वॉल है वो केवल प्लांट्स में पाई जाती है, ये सबसे आउटर पार्ट होता है, ठीक है। किसमें? प्लांट्स में। सेल मेम्ब्रेन होता है, ये भी सबसे आउटर पार्ट होता है, किसमें? केवल एनिमल्स में, और इसके अंदर होता है। मतलब सेल वॉल, अगर हम प्लांट्स की बात करें, प्लांट्स में सबसे बाहर आपका सेल वॉल होता है, उसके अंदर सेल मेम्ब्रेन होता है। बट एनिमल्स में सबसे जो आउटर पार्ट है वो क्या होता है? Cell membrane. उसके बाद उसके अंदर एक न्यूक्लियस वाला पार्ट आता है, जिसको हम न्यूक्लियस और न्यूक्लियोटाइड बोलते हैं, प्रोकैरियोटिक और यूकैरियोटिक सेल्स, अभी हम आगे पढ़ेंगे। उसके बाद आपका साइटोप्लाज्म आता है, जो उसके अंदर पूरा एक लिक्विड सा आपका भरा रहता है, वो साइटोप्लाज्म आता है। उसके अंदर आपके ऑर्गेनल्स आते हैं, वो ऑर्गेनल जैसे आपका ई एस आर है, एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम है, गोल्जी ऑपरेटस है, लाइसोसोम है, माइटोकॉन्ड्रिया है, वैक्यूल्स है, प्लास्टिड है, सेंट्रोइड्स है। सेंट्रोइड्स आपका केवल एनिमल्स में होता है, प्लास्टिड आपका केवल प्लांट्स में होता है। तो इस तरीके से भी हम यहाँ पर सारा का सारा चीजें जानेंगे, इसको आप याद कर लीजिए। यहाँ पर आप ये फिगर से देख लीजिए, फिगर में आपको यहाँ पर दिख रहा होगा ये एक सिंगल आपका स्ट्रक्चर है सेल का, ठीक है। यहाँ पे सेंट्रोइड्स वाले पार्ट है, लाइसोसोम वाले पार्ट है, ये न्यूक्लियोइड वाला पार्ट है, ठीक है, ये राइबोसोम वाला पार्ट है, ये न्यूक्लियर मेम्ब्रेन है, ठीक है, ये गोल्जी अपरेटस वाला पार्ट है, ठीक है, ये आपका सेल मेम्ब्रेन वाला पार्ट है, साइटोप्लाज्म। इस तरीके से सारी की सारी चीजें हम यहाँ पर समझेंगे, ओके। अब उसके बाद जो हम थोड़ा सा यहाँ पर डिफरेंस पढ़ लेते हैं किसके बीच में, यूनिसेलुलर के बीच में और मल्टीसेलुलर के बीच में, ठीक है। अगर जो यूनिसेलुलर है उसमें एक सेल होगा, मल्टीसेलुलर में बहुत सारे सेल होंगे। इनका फंक्शन क्या होता है, इसका function performed by only single cell होता है। इसमें अलग अलग सेल्स के अलग अलग फंक्शंस होते हैं, जैसे हमारे शरीर में अलग अलग सेल के अलग अलग फंक्शंस हैं। उसके बाद जो काम है वो यहाँ पर परफॉर्म नहीं होता है, जबकि यहाँ पर उनका परफॉर्मेंस अलग अलग तरीके से होता रहता है। यहाँ पर जो यूनिसेलुलर में आपका रिप्रोडक्शन है वो सिंगल सेल द्वारा इन्वॉल्व होता है, यहाँ पे अलग उसके लिए स्पेशल सेल्स होते हैं, किसमें, मल्टी सेलुलर वाले में। इनका लाइफ स्पैन बहुत शॉर्ट होता है, इनका लाइफ स्पैन बहुत लॉन्ग होता है, इसका मल्टी सेलुलर का। अब उसके बाद बात करते हैं हम प्रोकैरियोटिक और यूकैरियोटिक। प्रोकैरियोटिक मतलब पहले वाले, ठीक है, किस कौन से, पहले वाले, और यूकैरियोटिक मतलब नए वाले, मतलब जिसमें अगर हम बात करें न्यूक्लियस की, न्यूक्लियस आपका डेवलप्ड होगा वो आपके यूकैरियोटिक में आते हैं, ठीक है। डेवलप्ड किसमें आता है आपका, वो यूकैरियोटिक में आता है, जो डेवलप्ड नहीं होते हैं वो किसमें आते हैं, आपके प्रोकैरियोटिक में आते हैं। यहाँ पर सिंगल क्रोमोसोम होता है, यहाँ पे बहुत सारे आपके क्रोमोसोम हो सकते हैं। यहाँ पे न्यूक्लियस एब्सेंट होता है, यहाँ पर न्यूक्लियस प्रेजेंट होता है, एडवांस न्यूक्लियस, ओके। यहाँ पर membrane bound cell organelles are absent होते हैं, यहाँ पर प्रेजेंट होते हैं, ठीक है। ये सेल डिवीजन वगैरह हम कभी डिटेल में बाद में पढ़ेंगे, ओके। अब मैं यहाँ पर आपको बता दूं कि हम भी एक सितंबर से अपना कोर्स लॉन्च करने जा रहे हैं, पेड कोर्स। इसकी फीस आपकी मात्र पच्चीस सौ रुपये है। तो यदि आप कोर्स पूरा हमारा पढ़ना चाहें, हमारा प्राइवेट कोर्स, तो आप पच्चीस सौ रुपये अपनी फीस जमा कर सकते हैं। उसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। यहाँ पर ये इसके फिगर्स हैं यूकैरियोटिक और प्रोकैरियोटिक के बारे में। अब यहाँ पर मैं आपको बता दूं कि हम पेड कोर्स में आपको कुछ एम सी क्यूज भी बताएंगे, ठीक है, किस तरीके से आपके क्वेश्चन आते हैं। जैसे हमारा पहला प्रश्न है, who discover cells in sixteen hundred sixty five, ये पहले क्वेश्चन आया हुआ है, तो इसका ऑप्शन क्या है, ऑप्शन नंबर ए रॉबर्टो, क्योंकि वहां पर आपको केवल टिक लगाने, मतलब आपको वो सर्कल भरने होते हैं ओ एम आर में, ठीक है, उसकी प्रैक्टिस भी आप करते रहोगे हमारे साथ। सेकंड क्वेश्चन है, name the outermost boundary of the cell, okay. यहाँ पर आप ऑप्शन देखिए, प्लाज्मा मेम्ब्रेन है, cytoplasm, nuclear membrane, none of the. अभी हमने बताया था plasma membrane, okay. Cell wall कहाँ पे आता है, सेल वॉल आपका केवल प्लांट्स वाले में आता है, कहाँ पर आता है, प्लांट्स वाले में। नेक्स्ट हम जो सेकंड लास्ट क्वेश्चन में चलते हैं वो है the jelly like substance present inside the cell is known as. अभी मैंने आपको बताया था वो जेली लाइक कौन सा है, जो आपका लिक्विड पार्ट आता है वो आपका है साइटोप्लाज्म। अभी हमने पढ़ा था ना साइटोप्लाज्म के अंदर आपके बहुत सारे ऑर्गेनल थे, वो आपका इस तरीके से हम यहाँ पर आपको तैयारी करवाएंगे। लास्ट जो क्वेश्चन है वो है ब्लू ग्रीन एल्गी कौन से होते हैं, प्रोकैरियोटिक जो होते हैं, यूकैरियोटिक होते हैं, दोनों होते हैं कि कुछ भी नहीं होता है। तो प्रोकैरियोटिक आपके होते हैं, जो ब्लू ग्रीन एल्गी है वो आपका प्रोकैरियोटिक सेल्स होते हैं।
तो स्टूडेंट्स, आपको आज का यह वीडियो कैसा लगा आप कमेंट बॉक्स में हमें जरूर बताइए, और यदि आपको हमारा यह वीडियो पसंद आया हो तो आप अपने दोस्तों को दिखाइए। जो लोग इस समय sainik school ki taiyari करना चाह रहे हैं दो हज़ार इक्कीस के लिए, आप उनको यह वीडियो दिखाएं, उनके मम्मी पापा को यह वीडियो दिखाएं और कहिए कि guruji uttarakhandi यूट्यूब चैनल पर एक नया कोर्स लॉन्च होने जा रहा है एक सितंबर दो हज़ार बीस से। तो अब देर किस बात की, नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया है, आप अपनी फीस जमा कीजिए और एक सितंबर को हमसे मिलिए हमारे प्राइवेट वीडियोज में। Thank you.